जिनके पास घर नहीं है उनके घर पर आप तिरंग जिसके पास में तिरंगा आए घर नहीं है उसके लिए आप क्या करेंगी घर देंगे मोदी जी के लिए एक special वीडियो बनाई है मैंने और वो वीडियो जो है वो मैं 12 अगस्त को आप सभी के द्वारा उस वीडियो को पूरे देश को दिखाऊंगा वो वीडियो जो है वो वीडियो मैंने बनाई है दिल्ली के कश्मीरी गेट से लेकर लाल किले तक की जहां पर लोग रात को फुटपात पर सोते हैं और कई बार आपने इस देश के अंदर ऐसा हास्ता सुना होगा कि फुटपात पर सोने वाले व्यक्तियों के उपर गाड़ी ये ट्रक चड़ा दिया जाता है तो मेरा मोदी जी से ये सीधा सवाल है कि मोदी जी आपने दो बात कहीं थी पहली बात ये कि सभी का अपना मकान होगा देश के अजादी के 75 साल पर और अजादी का जो वो 75 साल आ रहा है 15 अगस्त आ रहा है सुतनता दिवस आ रहा है तो देश के लोगों को अपने अपना घर नहीं मिला दूसरी बात आपने कही थी कि किसानों को उनकी राशी मिलेगी किसानों की आए दुगनी होगी तो किसानों की आए भी दुगनी नहीं हुई बलकि आपने बीते कुछ सालों में अपने कारेकाल के दौरान देश के किसान को एक साल के लिए सडकों पर बिठा दिया और इस मुईम के तहट 700 से जादा किसान भाई जो हैं वो देश के लिए शहीद हो गए थे देश के खातिर शहीद हो गए थे एक ऐसा ब्लैक एक्ट इस देश के अंदर लाया गया दूसरी बात आप प्रधान मंतरी मोधी जी की बात कर रही थी आप सभी को पता है हिंदू युव वाहिनी के दुआरा किस प्रकार से तिरंगा यात्रा को रोका गया किस प्रकार से देश के तिरंगे का जो है वो अपमान किया गया और किस प्रकार से जो लोग तिरंगा यात्रा लेकर जा रहे थे उनको जेल के अंदर बंद किय गया दूसरी बात यह कि एक तस्वीर आप सभी के सामने दिखाना चाता हूं यह तस्वीर बड़े गौड EDI कर अग् moldi Q दोनों में से एक काम करतों करके तो दिखाइए मोदी जी क्योंकि ये खाली गाओं अच्छे नहीं लग रहे हैं या तो आप इसके उपपर बुल्डोजर चलाइए या फिर तिरंगा लगा कर दिखाइए आप हर घर तिरंगा तो पहुचा रहे हैं क्योंकि ये लोग GDP तो समाल नहीं पाए तो DP चेंज करवा रहे हैं सरकार कह रही है कुछ लोगों की देश भक्ती कम होगी आप जैसे लोगों देश भक्ती जगाई जा रही है लेखिए हमारी देशभक्ती तो बहुत है, हमारी देशभक्ती कोई नरेंदर मोदी या मिस्सा नहीं जगाएंगे, अगर इनको देशभक्ती जगानी है, तो जगाएं अपने नेताओं की देशभक्ती, जिनकी देशभक्ती गायब हो गई है, कौन सी देशभक्ती ये सिखात किहां पाकिस्तान हुमारे हिंदुस्तान के जवानों को गोली मारने का काम करता है कौन से देश भक्ति यह शि51 कि आपमेस्थे के लोगों से से लिटीफिके वांगे यह उनको शैटिफिके दे रहे हैं या कोई तिरंगे से दिक्कत नहीं है लेकिन तिरंगे के नाम पर जो ये पैसा उगाई का कारेकरम किया जा रहा है ये देश की अजादी का कैसा दिन है कि हम अपने देश को देखने के लिए एक फोटो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ ये फोटो है 1947 पंदरागस सन 1947 जब पहली बार इस देश के प्रधान मंतरी ने देश के लाल किले के उपर तिरंगा जंडा लराया ये फोटो और ये तस्वीर उस दिन की है ये तस्वीर को बड़े गौड से देखेगा ये तस्वीर 15 अगस्त 1947 की है जब सारा देश अपने देश के प्रधा मंतरी को देख भी नहीं सकते हैं अगर आपको देश के प्रधान मंतरी को देखना है तो पहले आपको लाल किले के अंदर जाने की टिकट या पास खरीदनी होगी जिसमें वी आईपी रौ भी होती है और नेता मंतरियों सांसदों के लिए अलग से जगे होती है मतलब देश के अंदर एक ऐसा राष्ट बना जिसको डेमोक्रेटिक कंट्री कहा गया जिसको लोकतंतर कहा गया जिसके अंदर सभी लोगों को समानता का दिकार दिया गया शिक्षा का दिकार दिया गया लेकिन आज उस देश के अजादी के दिन पर एक देश का गरीब आदमी रोड पर पर देश के अंदर उनका जंडा उनको तिरंगे से कोई प्रेम नहीं और मैं आपको एक फोटो दिखाना चाहता हूं यह फोटो आप देखिएगा और अपने तमाम दर्शोगों को भी दिखाइएगा आपको बड़ा अच्छा लगेगा यह फोटो देखकर हैं यह देखिए यह फोटो कल मैंने क्लिक करी ती आज से कुछ दिन पहले यह फोटो भारतिय जंता पार्टी के एक नेता के घर की है यह फोटो आप बड़े ही गौर से देखिएगा यह फोटो भारतिय जंता पार्टी के एक नेता के घर की है जिसके अंदर कमल का जंडा उपर लगा हुआ मतलब आप यह जो जिस प्रकार से तिरंगे का अपमान करवा रहे हैं आप हर घर तिरंगा लहर वारे हैं चलिए तिरंगा लहरना बहुत अच्छी बात है लेकिन देश के तिरंगे के लिए एक विसेश एक्ट मना हुआ है तिरंगे की कुछ मान मरियादा है तिरंगे की कुछ ये बताइए ना आप मुझे आप चंद पैसे कमाने के लिए या आप दोगों को राष्ट वक्ति और देश वक्ति का प्रमान बाटने के लिए भले ही पूरे गली में एक तिरंगा जंडा लहरे लेकिन वो सम्मान के साथ वो राष्ट्य धोज लहरना चाहिए समझ रहें वो क तिरंगा जंडा एक दिन दो दिन बाद अभी मैंने देखा कुछ पोश्ट्रों पर इन के लूपर करने चाहिए कि जौ भी लोग पोश्टरों के लूपर होटें के ओ देश कह तर नेननल फ्लैक बनाते हैं तो नेश्नल फ्लैक जब फेरों कि पैरों में आ पारे आगर आप नेशनल फ्लैक की फोटो बनाकर उसको पोस्टर में लगाएंगे तो पोस्टर एक दिन दो दिन बाद बारीज का मौसम चल रहा है आंदी और तुफान के जरिए वो पोस्टर पैरों में आता है जिस परकार से आपने देखा नहीं मोदी जी की योगी जी की जो तस्वीरे हैं लेकिन फैरे पूर इज़त के साथ में फैरे और फैरे तो अच्छी तरीके से लोग देश के राष्टे धोज का सम्मान करें हमें जगे जगे नहीं फैरवाना एक ही जगे फैरे लेकिन लोग उसका सम्मान करें लोग इसकी रिस्पेक्ट करें आपको पोस्टर में तिरंग इस देश के अंदर मेरे घर से आर्मी के अंदर हैं जिन। अपना सरव机 नुछावर कर दिया हैं नरेंटर मोदी के घर से मिस्सा के घर से आस तक कोई तरंगे में लिपट कर आया है बता है तर्य द्यजवक्ति दिछे कि तरीके partnered सब्सक्राइब सब्सक्राइब राजगुरू, सुखदेब, भगस सिंग, मौलाना अब्दुलकलामाजाद, अश्वाकुलाख खां और देश के वो तमाम करांती कारी जिन्नों ने इस देश के लिए अपना सरवच्च चन्योच चावर कर दिया, क्या उनको शहीत का दर्जा परदान है, क्या उनको इस 15 अग भी दिखाई जाती हैं, देश भक्तिरी के 15 अगस्त के दिन सारे टीवी चनल पर और देश के प्रधान मंतरी जो हैं, वो खड़े ओकर जुमलों की बहुचार करते हैं, खुले आम, खुला जूट, मुंगेरी लाल भी क्या हसीन सपने दिखाता होगा, जो नर्यंदर मोदी दिखाते हैं, और खुला जूट, जिनको आजादी मिली थी, उनके तो नहीं मनाएंगे, वो तो तभी मनाएंगे, जब कंगना रनावाद जी की जब पूरे 75 वर्ष भी बर्स गांट होगी ना, देश की आजादी की वो लोग तो मनाएंगे, वो लोग नहीं मनाएंगे, क् कि उनों का क्या है, वो लोग सोच रहते हैं, कि सावरकर के पैर पढ़ने से ही अजादी मिल जाए, लेकिन ये अजादी तो भगस सिंग न चाती पे पाऊं रख के चीनी थी, अंग्रेजों से, तो सावरकर वाली अजादी चाहते थे ना, और सावरकर हमेशा इस देश के अ तो है, ये पुरा कुछ भी नीता ना लोगों के पास रहने को घर थे, ना खाने को रोटी थी, मोधी जी एक दिव्य पूरुस हैं, जिन्हों ने अवतार लिया, और उसके बाद लोगों को खाना भी दिया, सर ढखने को चट भी दी, कपड़े पहनने सिखाए, सब कुछ मो ये आपके पत्रकार पूरे देश की महिलाओं को अपमानित करते हैं, आपके कहने कारत ये है, कि अगर कोई देश के लिए कुछ करना चाहे, तो पहले उसको अपनी घरवाली को छोड़ना पड़ेगा, आप पत्रकारीता कर रहे हैं, क्या अपनी बीवी को छोड़ रखा है अपने चोड़नी रखी है, अरे चोड़नी रखी है, बच्पन में किसकी साधी होती है, और किसका कुछ होता है, जरा आप ही बता दीए, पहले बच्पन में साधिया नहीं होती, गोने नहीं होती है, अरे तो मोधी जी ने बाल विवा किया है, भाया मैं नहीं कह रहे है, प मोदी जी कुछ भी करते हैं कुछ भी कह सकते हैं मैं आपको कहते हूं कि मुंगरी लाल भी क्या निस्फने दिखाता होगा जो नरेंदर मोदी दिखाते हैं यह जूट बोलने में महाई रहे हैं घर परीवार तो छोड़ा ना न देश के खादिर देखिए बइया आप एक बात जंग भी लड़ी जाकर नहीं मिलते हैं तो मोधी जी फुटपाद पे रहते हैं जुगी में रहते हैं मोधी जुगी में रहते हैं तनका नहीं मिलती देश के प्रधान मंत्री को इसके लिए अरे तो भाई आप प्रधान मंत्री हैं तो सरकारी घर में ही रहेंगे जब सारी जिंद्गी घूमने फिरने में और आपने ऐसी करके बिता दी तो सीधी सी बात है आप सरकारी अवास में ही रहेंगे आपका अपना खुद का घर तो होगा नहीं बहुत आपती है जब इस देश की जंता सुननीजे जब इस देश की जंता दो वक्त की रोटी ना खा पाए ना और देश का प्रधान मंत्री चार बार कपड़े बदले तो आपती होनी चाहिए सुननी जीए और मैं तो आज इस देश के ओपर सोचने को मजबूर हूँ कि ये देश वो देश है कि जब इस इंडिया कंपनी ने इस देश के अंदर नमक के ओपर टैक्स लगा दिया था तो ये देश सडकों पर उतर गया था लेकिन आज रोटी से लेकर कपड़े से लेकर तमाम चीजों के ओपर टैक्स लगया लेकिन ये देश गूंगा और बहरा हो चुका है इस देश के लोग सोच चुके हैं आकिर इसका कारण क्या है इस देश के अंदर संबिधान की धज्या उड़ाई जा रही है अभी क्या पूरा देश जगा हुआ है लेकिन आप जैसे पत्रकारों की खामोशी इस देश की गुलामी का सबसे बड़ा नतीजा है ध्यान रखिए आप जैसे पत्रकार इस देश के अंदर ये प्रमान देते हैं कि अगर ये देश गुलाम होगा तो उसके जिम्मेदार आप होंगे क्योंकि आपको पैन पैंसिल रबर कॉपी आपको नजर आती है तो सिर्फ मोदी जी के जो माताचीरी के साथ फोटो खिछती है वो नजर आती है अरे तो गबबर सिंग का कोई घर परीवार था लेकिन फी डांका डालता था आप ने पूछा कभी वो किस के लिए डालता था रांते पूछ अगर कर सकता रह तो कि एस वणने जाता है जिए सी बात अर। तैक्स का पैसा देस देश इत्म तो लगी नहीं रहा तैक्स का पैसा तो नेता और मंतरी की घुमाई के लिए लग रहা है यह नेता मंतरियों को जो तनकाओ he ð subscribe यह हमारे और आपकेष के पैसे से मिलटी है लेकिन तो इस देश के उन तमाम लोगों को समझनी चाहिए, जो बड़ा गला फाड़ फाड़ कर सड़क पर लेट लेट कर चिला रहे थे, हिंदूओं की सरकार है, हिंदूओं की सरकार है, देख रहे हैं न आप किस प्रकार का कान्ड हो रहा है, जिस प्रकार से भारतिया जंता पार यह देष के अंदर लोगों का सित्माल करती है वह देश के अंदर सूदर रही यह नहीं दिखा निकिन समय रहते जो व्यक्ति में अपना लिया तो वह बच सकता है वरना यह देश की बरवादी अरे कमने इस्ती वारी की तो हत्याहिक रादी गाजीजियवाद में आपने क्योंकि इस देश के अंदर सबसे बड़े गर्व की बात यह है कि हम अजादी का 75 साल मना रहे हैं और हम सबको एक होना जरूरी है हम हिंदू मुसल्मान सिक और इसाई से पहले सबसे पहले हम इस देश के नागरिक हैं और हम इंडियन हैं तो हमें गर्व से कहना ची आई प्रा